एन्टी ए यूजी सिनेट यानिन इमिजिनेट डाउलोड इट उन गूगल प्ले स्टार हेलो नवस्कार दोस्तो मेरा नाव रहतास नीमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटुब चेनल इमिजिनेट प्रोबे दोस्तो हमने एक मिशन शुरू किया है कि आपके इंदर जो डियाई का डर है उसको हमें खतम करना जड़ से देखिए हमारे मन में एक हववा बना हुआ कि हम डियाई के कोशन नहीं कर सकते बड़ दोस्तो मैं पूरे दावे के साथ कहता हूँ कि अगर आप हमारे सभी वीडियोस देखते हैं डियाई की तो आपके इंदर जो डियाई का डर है वो बिलकुल से खतम हो जाएगा एक्जाम में जब भी कोशन आते हैं तो हमें डर लगने लगता है और हम सोचते यार यह तो पता नहीं कैसे होंगे बड़ी बड़ी स्टेटमेंट हम देखके डेटा देखके घवराने लगते हैं लेकिन दोस्तों आपको घवराने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप हमारी वीडियोस देखे आपका पूरा का पूरा डियाई का डर खतम हो जाएगा और इसी कड़ी के अंदर दोस्तों आज हम 25 स्टमबर 2020 में डियाई की कोशन आए उनको सोल करके देखेंगे कि किस तरह से उन सभी कोशन को आपको सोल करना है और अब भी देखे कितने अ अगर आप चाहें तो हमारा paid coach भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीपी से study करवाएंगे नमबर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 unit study notes देंगे new updated slaves के अंशार प्लस में सब्तमबर 2020 में जो question आए हैं उसके अंशार हमने ये notes त्यार की हैं इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको all 10 unit के videos देंगे add free videos आपको मिलने वाली है इसके साथ नमबर 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके December 2019 तक सभी shift के question paper Hindi इनिस में with answer की आपको मिलने वाले हैं इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके December 2019 तक teaching के question अलग देंगे research के अलग देंगे communication के ल 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper second भी देंगे with answer की और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका live mock test लेंगे YouTube पे तो दोस्तों अगर आपको एक course जोईन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी WhatsApp नमर पर message कीजिए या फिर link हमने video description box में भी दिया हुआ है चलिए दोस्तों अब हम question number 1 करते हैं यह देखें question number 31 है यह हमारा आया हुआ है exam के अंदर देखें डिया का जो भी question होता है सबसे पहले हमें उसकी statement समझना बहुत ज्यादा जरूरी है उसमें क्या दिया हुआ है उस question के अंदर वो हमें पता होना चाहिए उसको हम थोड़ा सा समझते हैं क्या है यह देखिए यह यह year यहा पर क्या दिया हो है और यहाँ चैलरी है वो दिए रहा एकश्पेंडिचर है वह यहां पर दिया हो है लाख के अंदर यह दिया हुआ है salary of staff salary कितनी है यह स्टाफ की यह 288 lakh है, यह सभी lakh के अंदर दिए है, transport पर खर्चा कितना होता है, किसी company के अंदर वो इतना होता है, उसके बाद बोनस कितना दिया जाता है, इतना दिया जाता है, interest on loan और taxes कितना यह है हमारा, अब हमें इस से related question करने है, ठीक है अब देखे, अब question नमर एक है question नमर एक में इन्होंने क्या कहा है वो हम पढ़ते हैं what is the average amount of interest per year that institute had to pay यानि की average निकालने हमें किसके उपर निकालने है interest की हमें निकालने हैं दोबारा से इसको आपढ़ लिए what is the average amount of interest per year that the institute had to pay यानि की interest पे हर साल average कितनी amount देनी पड़ती है institute को अब यह देखिए यहाँ पर कहें interest यह दियाना interest on loan interest कितना लग रहा है और 2015 में कितना लगा 23.4 लाख लगा इसी तरीके से हर year का यहाँ पर दिया है तो बिल्कुल easily इसको कर सकते हैं इसमें इन सभी को हम प्लस करेंगे इन सभी को प्लस करेंगे और divide by 5 करेंगे यह हमारा right answer आ जाएगा देखिए कितना easy question है न हमारा यह और चली हम आपको solution भी दिखा देता हूं इस question का यहाँ पर यह solution है average amount of interest क्या होगी sum of total interest नंबर में divide by number of years अब देखिए total interest कितना हुआ हमारा इसको हम प्लस करेंगे इन सभी को प्लस करेंगे और divide by 5 करेंगे तो यह कितना गया 183.3 और जब इसको 5 से डिवाइड करेंगे तो 33.66 आमारा answer आ जाएगा और यह answer किस में दिया है दोस्तों यह answer हमारा option number 2 में दिया है तो आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल easily आप question को कर शकते हैं और सबसे पहले अगर हमें question समझ में आ गया देखी question में कहा क्या गया है ठीक है जी चलिए अगला question हम करते हैं the total amount of bonus paid by institute यह देखे total amount किस पे total amount of bonus यह देखे bonus कहां पे हमारा यह है total amount of bonus paid by the institute during the given period is approximately what percentage अब देखे percentage निकालना है percentage of the total amount of salary paid during this period अब देखे salary paid कहां पे हमारे पास salary paid यह है ठीक है अब यह देखे total यह निकालेंगे bonus यह है इसको हम plus करेंगे फिर इसको plus हम करेंगे ठीक है इसको plus करके इसका जो percentage है वो हम निकालेंगे salary के साथ में percentage निकालेंगे ठीक है तो यह बिल्कुल easily आप बिल्कुल असानी से इसक निकालना है चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ करके दिखाऊंगा ता आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा है न ऐसे देखने में काफी मुश्किल लगता है चलिए कोई नहीं मैं किसलिए बैटा हूँ इसलिए बैटा हूँ आपको करवा के दिखाऊंगा टोटल अमाउंट बोनस पेड़ वाइदा कंपनी अब यह देखी इसको तीन जमाई 2.52 यह हो गया और 3.84 हो गया 3.68 हो गया 3.96 हो गया इन सभी को जब हम प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा गया 17,00,00 हमारा अंसर आ जाएगा यह क्या है इसका टोटल होगा टोटल अमाउंट कितनी हो जाएगा बोनस में 17,00,00 हो जाएगी फिर टोटल अमाउंट ओप सेलरी पेड़ वाइदा कंपनी अब देखे इसको हम प्लस में करेंगे इसको प्लस करेंगे 288 प्लस में 342,324 इन 17,00 बटे में 1710 और multiply by 100 ऐसे करेंगे इसको और जब इसको हम solve करेंगे तो क्या जाएगा हमारे पास 0.994 और यह approximate किसके बराबर है यह approximate हमारा है 1% के बराबर है यह हमारा ठीक है तो इसका right answer क्या हो जाएगा हमारा right answer हो जाएगा option number 4 इसका right answer हो जाएगा तो दोस्तों इस त practice करके जरूर देखने हैं दोस्तों अगर आप practice करेंगे तो बिल्कुल easily यह question आपको आज हैंगे और वो कहते है न practice make perfect हां जी करें न practice जी very good जावास चलिए आगे हम question करते हुए question number 33 इसके अंदर क्या है total expenditure expenditure expense यानि कि total जो खर्चा हो रहा है हमारा of all these items in 2015 2015 के अंदर जो हमार total खर्चा हुआ है चाहे वो salary पे हो चाहे ट्रांसपोर्ट पे हो चाहे बोनस पे हो किसी पे भी हो 2015 में यह देखे यह सारा का सारा आ जाएगा हमारा ठीक है यह total आ जाए है 2015 ठीक है was approximate what percentage of total expenditure in 2019 अब देखे 2019 के अंदर जो expenditure हुआ है और 2015 में हुआ है उनका हमें क्या निकालना है उसका हमें percentage निकालना है 2015 का percentage निकालना है 2018 के साथ में इसका हम क्या करेंगे इनको प्लस करेंगे टोटल को और फिर इसको टोटल करेंगे फिर इसका हम percentage निकाल लेंगे है ना बिल्कुल easy मैं करवा रहा हूं तो कितनी असान लग रहे ना question real में असान होते है आप थोड़ यह मैंने आपको बताया था कि 2015 में जो भी expenditure हुआ हमारा 288 प्लस अठानवे प्लस थरी यह सभी कॉम प्लस करेंगे तो कितना आ जाए 455.4 लाग यह हमारा total आ जाएगा ठीक है उसके बाद में total expenditure in 2019 2019 में जो expenditure हुआ है अभी इस सभी कॉम प्लस करेंगे तो यह आ जाए हमारे पास अब हमी क्या करना है इसका क्या करना है percentage निकालना है प्रसेंटेज क्या निकालना है 2015 का 2019 के साथ percentage निकालना है तो 2015 का ऊपर रखेंगे 2019 का नीचे रखेंगे और multiply by 100 करेंगे तो यह हमारा क्या है दोस्तों यह हमारा answer आ जाएगा यह देखिए कितना है 84.63 आ जाएगा और यह हमारा answer किसके अंदर है यह answer option number image का answer दिया हुआ है ठीक है और कई बार देखिए अगर दोस्तों कई बार आपका answer जैसे यहाँ पे 84.63 आपका मान के चलिए आपका answer आ रहा है 83% आ तो आप किसमे answer लगाएंगे option number A पे answer लगा देंगे इस पे टिक कर देंगे आप ठीक नजदीक जो भी answer है वो answer आपके लगा सकते हैं जी चलिए आगे हम question करते हैं आगे question है हमारा question number 34 यह देखिए question number 34 इसके इन्दर इन्होंने क्या दिया हुआ है the total expenditure if the institution on these item during 2017 यह देखिए इसमें क्या कहा गया है total expenditure पूछा हुआ है इन्होंने किसमें पूछा है 2017 के इन्दर पूछा हुआ है 2017 का प्लस कर लिजी इन सभी का हम क्या करेंगे प्लस करेंगे अब इन्होंने क्या क्या है total expenditure if the institution on these items during the year 2017 इसमें हमें पूछा हुआ है तो इसका हम क्या करेंगे प्लस कर लेंगे यह हमारा answer आजएगा इसका हम right answer देखते हैं और देखते हैं कि किस तरह से हमारे soul होगा बिल्कुल easy है जो मैंने बताए आपको वही है total expenditure in 2017 2017 यह हमारा इन सभी को हम प्लस कर लेंगे ठीक है इन सभी की amount को हम प्लस कर लेंगे तो क्या आएगा हमारे पास 544.44 lakh यह हमारा right answer आजएगा देखिया यार कितना असान कोशन है कितना असान कोशन है लेकिन हम क्या गरते हैं कि हम जैसे डी आई का कोशन आया एक्जाम के अंदर बस हवा हो जाता हमारे अंदर हाई डी आई आई आगया डी आई आगया डी आई नहीं एक भूत आगया ऐस से लगने लगता है हमें ठीकर बट आपको ऐसा नहीं करना है आपको डरना नहीं है आप at least मेरे कहने से at least एक बार कोशन को पढ़के जरूर देखना पांच के पांच कोशन है ना पांचों को एक बार पढ़ना जरूर उसके अंदर easy question आपको दो कोशन तो आपको बिलकुल easy question मिलेंगे यह देखिए कितना easy question था हमाराई कितना easy question है 2020 में आया है कोई पहले कहां नहीं बता रहा है कि 2010 में 2012 में नहीं 2020 में लेटर जो हमारा exam हुआ है उसके इंदरी question आया हुआ है तो आप मेरे कहने पर एक बार डियाई की question सभी question आप पढ़के जरूर देखना आए ना accurate आही जाएंगे और मैं उमीद करता हूँ आप सभी दोस्तों का नेट और ज्यार फोज आएगा आप मेहनत करेंगे तो जी चलिए अगला question देखते है question number 35 इसके अंदर क्या है the ratio between the expenditure अब देखिए रेसो रेसो वाला एक question आता है हमारा ठीक है और हमारे क्या question आते देखिए एक तो हमारा आता है average निकालना आता है ठीक है एक question आता है हमारा average निकालने का डूसरा question आता है हमारा ratio का आता है प्रसenteज का अता है यह तीन question तो आपको DI के अंदर मिलेंगे ही मिलेंगे किसी भी तरहे की DI हो उसके अंदर आपको एक question मिलेंगे ही मिलेंगे ठीक है जी चलिए अब इसमें देखते है question number 35 के अंदर the ratio between the expenditure on tax for the year 2016-2018 अब देखिए रेशो निकालना है क्या निकालना है रेशो निकालना है किन किन के वीच में निकालना है 2016 और 2018 में और किस के उपर tax के उपर निकालना है टेक्स के यह है हमारा अब देखिए 2016 के हमारा यह है इसमें क्या है 108 और फिर 2018 में कितना है 1888 तो 108 का रेशो निकालेंगे 88 के साथ निकाल सकते हैं बिल्कुल इजी है तो देखिए यार कितने इजी कोशन है हमारे कितने इजी कोशन हमारे एक्जाम के अंदर आ रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं यह देखिए 108 और 88 इन दोनों का उम्म रेसों निकालेंगे कितना चेए 27 Less 22 हमारा राइट डाशेगा देखिए इसके इंदर दो कोशन हमारे कितने इजी कॉशन आए है जी हाँ तो मेहनत कीजी आप सभी दोस्तों और जितने भी कोशन है वो कीजिए करके देखिए आप डी आई के और आप सभी दोस्त मेरे को जुरूर बताना कि क्या आपको हमारी वीडियो से फाइदा हो रहा है क्या हमें ऐसे और वीडियो बनानी चाहिए अगर हाँ तो हमारा चैनल निमीजनेट पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारी चैनल निमीजनेट पर उको सब्सक्राइब कर लिजे घंटी का वटन जरूर दवाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके और हाँ इसके साथ साथ अगर आपने अभी दिख हमारी एप निमीजनेट डाउनलोड नहीं किये तो वह भी डाउनलोड कर लिजे उसके अंदर आपको all 10 unit study notes मिलेंगे 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के question paper मिलेंगे topic wise question आपको अलग-अलग मिलेंगे जैसे आज तक teaching के जो question आए वो अलग है research के अलग है communication के अलग है DI के अलग है सभी question सभी shift के आपको अलग-अलग मिलेंगे with answer मिलेंगे Hindi English में मिलेंगे ठीक है तो इतना कुछ आपको मिल रहा है यार फरी में एप डाउनलोड हो रही है डाउनलोड कीजिए और अच्छे से अपनी study कीजिए तो आज के लिए वह सितना है दोस्तों thank you very much बाइबाए दोस्तों अगर आप चाहे तो हमारा paid coach भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरी पिसे study करवाएंगे नमर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 unit study notes देंगे new updated slaves के इनुशार plus में सब्तमबर 2020 में जो question आये हैं उसके इनुशार हमने ये notes त्यार की हैं इसके साथ आपको 2012 से लेके December 2019 तक teaching के question अलग देंगे research के अलग देंगे communication के इस तरह से सभी unit के question आपको अलग अलग मिलेंगे इसके साथ हम आपको most repeated होने वाले question के बारे में बताएंगे plus में आपको notes भी देंगे इसके साथ हम आपको 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper second भी देंगे with answer की और इसके सासा दोस्तों हम आपका live mock test लेंगे YouTube पे तो दोस्तों अगर आपको एक course जोइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी WhatsApp नमर पे message कीजिए या फिर link हमने video description box में भी दिया हुआ है Hello नमस्कार दोस्तों मेरा नामर उतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे YouTube चैनल लिमिजनेट प्रोपे दोस्तों हमारा mission है आपके अंदर डियाई का डर खतम करना काफी दोस्तों के अंदर एक हवा बना हुआ कि हम डियाई के question नहीं कर सकते बट दोस्तों हम एक mission शुरू किया है हमने कि आपके अंदर जो डियाई का डर बनावाना इसको हम बिल्कुल से खतम कर देंगे और इस से related हमने पहले भी काफी वीडियोज बनाई है और काफी complex question जो ड्राने वाले question वो सभी हमने आपको करके दिखाएं कि किस तरह से आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं और इसी कड़ी में हम 2020 के question भी आपके लिए लेके आए हैं इससे पहले भी हमने एक question बनाए था 2020 का आज फिर 1 अक्टुवर 2020 shift 1 में जो question आए वो आपके लिए लेके आए हैं ये देखने में कितना complex लग रहा है इससे देखके आप डर जाएंगे कि हाई इतनी इतनी बड़ी calculation इतना data हम कैसे करेंगे बड़ मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको एक question करना है आपको डरने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है बस दोस्तो थोड़ी सी महनत करने हैं आपको और हमारे वीडियोस देखनी है अगर आपको real में डियाई का डर खतम करना रहा है तो आप हमारे सारी वीडियो दे कि आपको अपने आप विश्वास हो जाएगा कि आपके अंदर डियाई का डर खतम हो जाएगा दोस्तों अगर आप चाहिए तो हमारा paid coach भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीपी से study करवाएंगे नमबर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 unit study notes दें कि दिसंबर 2019 तक सभी shift के question paper Hindi English में with answer की आपको मिलने वाले हैं इसके साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक teaching के question अलग देंगे इस तरह से सभी unit के question आपको अलग-अलग मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको most repeated होने वाले question के वाले में बताएंगे plus में आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे with answer की और इसके साथ दोस्तों हम आपका live mock test लेंगे यूटूब पे तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स जोइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी वर्टसक नमर पर message कीजिए या फिर link हमने video description box में भी दिया हुआ है तो चलिए दोस्तों अब हम करते हैं 1 October 2020 सिफ्ट एक में आया हुआ ये question दोस्तों दियाई का question जब भी हम करते तो सबसे पहली requirement यह होती है कि उस question की statement को अच्छे से पढ़े उस question में क्या दिया हुआ है उसको समझना वाली बहुत ज्यादा जरूरी है अगर हमें question की statement समझ में आ जाते अपीर हुए exam के अंदर उसको इन्होंने क्या लिखा ए से इन्होंने denote किया है और जो पास हुए उनको इन्होंने पी से denote किया है इन्हें competitive examination from four different zone चार जोन के अंदर जो student अपीर हुए और पास हुए उनका data यहां पे दिया हुआ है और कितनी साल का यहां पे 4 साल का 2014 से लेक दो तीन चार पांच छे साल आप यहां पर देख सकते है ठीक है जी अगर यहां पर हम देखे तो इसमें देखे यह हमारे zone दिये के L M N यह हमारे चार zone दिये हुए और हमारे यहां पे student है एक student तो कहा कि जो अपीर हुए exam के अंदर अपीर हुए वो और दूसरी के है जो पा आगे हम देखते हैं आगे इस question को कैसे करते हैं question number 1 में इन्होंने क्या दिया है what is the difference between the total number of student अब यह देखिए what is क्या निकालना सबसे पहले हमें difference निकालना है total number of student who appear in the exam देखे जो अपीर हुए exam के अंदर वो to the total number of student who pass यानि कि जो appear हुए वो और जो pass हुए वो इन दोनों के बीच में difference निकालना है और आगे क्या from the zone के के और all the six years सभी छे सालों के अंदर zone k के अंदर जो student appear हुए है और pass हुए उन दोनों के बीच में हमें difference निकालना है अब देखे zone k कौँछा हमारा zone k हमारा ये है इसमें appear हुए कौँछा है ये student है और pass हुए student कौँछा है ये है अब देखे इन सभी को हम plus कर लेंगे प्लस में पी वालों को हम प्लस में कर लेंगे इनका डिफरेंस हम निकालेंगे अब देखे इसमें डिफरेंस निकालने का तरीका मैंने आपको बता दिया ना कि अपीर हुए उन सभी को प्लस कर लीजे फिर पास जोए उन सभी को प्लस कर लीजे और फिर माइनस कर दीजे करते हैं अब देखिए अगर यह करना चाहिए इसका आपको दिखाने करके अब देखिए इसका अन्द कर दोगा से करने प्盯शार in और उनको प्लस के दरगी हा जो ह करेंगा अब हमारे पास सब सकते नहीं में का सब गहे हैं बखेंगी जलंदी से इंस ए इस में व позвол कि अजेगा हमारे प्रणस क्लारोप्ति में जल्दी कितना है जी पसी हो गया बहुत तो इस तरह आप दिशाना रखना दोस्तों के अंदर सबसे बड़ी बात हमारे यहीं होता है कि कोशन तो हमें समझना जूरूमारे होता है तो आपका पठ चाहरे हो जाता है और जदा है कोशन ही समझना कि कि कहना कि आचा रहा है इसमें है वाइरल दीजीज के अंदर है चलिए आगे कोशन नमबर टू करते हैं और इसमें इलोंने क्या दिया हैं पढ़के तो इसलिए को मैं देखते हैं दोस्तों वाट इस पास कभी हिंदा एक्जाम फ्रॉम और जोंग यान की सभी फोर जोंग ऐसे आपको पास हुए चुटेंट निकालना है हमें और कौन से एर के देख सकते बादर अब देखे दो हजार पंदर कोट्षा उमारा अब यह है जिक है अब सभी जोंग के पहले है लिया ना को पिमें साथ में लेके बैठ ला तो उसमें कौन से स्टूडेंट का इमरेज निकालना है जो पास हुए उनका ठीक है पास हुए अब देखी इन सभी का प्रलस नहीं का नाम जाता हूं और आपको हमें करने जो पास हुए चाहे का प्रलस करना रोग सकते और यह देखे चार्शों ब तो आप करी सकते हैं तो इसका वेकेंट बैट हो गया हमारा जो खाली जल्दी से इसका आणसर देजी बटे वेडियो रोग से और मुल्टी क्लाइवाइ च्ट लेना चाहे तो और इसका मैं आपको बहुत एच्छे तरीका मैं बता जाँए तरीका क्या है जी ए रहे हैं निकाल भार अनुट है इन दोन कंसी तरस करते हैं कि वीघ्ण में टॉटल एड़ खाली है अब इसको कितने से रिएड करेंगे पूर शेड़ करेंगे C1 कुट और भरे होवी चार से डिवाइड करेंगे हमारी प्रैक्टिस करने के जोड़ाइब हरे इस तत्री के से आपको ने ही प्रोडम क्या है कि अपन्दला गाला है अप्र यह नहीं कर शक्ते हैं और दूसरा फिर हम प्रैक्टिस ही नहीं क्या है बद्ञा सब्सक्राइब करेंगे तो 10 नमबर तो हमारे यहीं पर हो जाते हैं तो आप सब्सक्राइब करने हैं ठीक है आप टाइम भी ले सकते हैं वीडियो को रोग सकते हैं और जिसने यह लोग सबस्क्राइब करने तो आप्सदर अब चरह सब्सक्राइब करें अब दूंसे सब्सक्राइब करते हैं कैसे आए जो देखे और सब्सक्राइब कितने हैं और इस तरीके से सी में निकालेंगे तो इन सब्सक्राइब कितना बड़ा यह कुर्शन लग रहा था बट अब जब इसको कर पा रहे हैं और हमें प्रसेंटेज कितनी निकालने किसकी कंपेर में परसेंटेज निकालने किस तरह से तो यह के अंदर है यह है आप हमारे वीडियो मैंने बनाई हुए आवरेज अधास के इन्दर के वेडियो नेसके में अगया निकालने की अब कर के देख लेना बिल्कुल एज़रह को जए तो कितना है काई से निकालते हैं एक पहली प्रहुन करते हैं और अगर आपको पॉस्टन नहीं है तो आज यह दो आपको देखे लिए आपको देखा कितना वारीज से पर से पैसर अब करके देखिए यार करके देखिए अंदर तो आपके इंदर हैं मैं बता हों का कई हो अगर कोशिश करेंग कि निए याद फास कितना हो जाए बीश चले चले पंदरा कितना हो जाए भीज वें निकालना number इसके लिवर के मुझे टोटल नम्रों में बात करें अब टोटल यह तो देखिए हमने कर लिया लिवर कर लिया ठीक है इसी तरी किसे मुझे तो इस तरह से हम इसको करेंगे जो स्टूड़ा मैंने अपको बता दिया है उसका जल्दी से कीजी है जल्दी से क्या कर रहे रहे हैं इतना इजी कोशन है पास जो हुए है उसके फिर भी नहीं कर पा रहे है निकालना है ठीक है अच्छी बावार से आप इसको पढ़ सकते हैं पास प्रों जल्दी से कोटल नमर ओव स्टूड़न आप साथ इसके साथ हमारे सरक्राइटेस एक्जाम आई आप समस्ट में तो कैसे थोड़ा सा मुस्किल लाए है हमें जयारफ है लेना नहीं रहा है ओ हो मेरी चली कोई निको करवा रहा हूं मैं किसली वैठा हूं इसके मैंने करो अभी आप करके इसको करवा के दिए जब तक कि दिखाता हूं मैं किस तरह से होगा जब तक यह हमारा एम जोन यह है इसमें पास को प्लस करेंगे प्रैक्टिस को बहुत आपको कि तना आजाएगा दो हजार पांसो जोड़ेगर करने एन प्रैक्रिस को आजाएग अब मैं आपको इसका सॉलुशन दिखा देता है अब देखिए हमें इसका पर्षेंटेज भी निकालना है तो कैसे निकालेंगे इसका सॉलुशन है हम रहे यही हम स्बहुन इसको और तोटल पेशन कितने हमारे जब इसको सबी बसक यह होस्पितने हैं सबी मरीज कितने हैं तो इसके वराबर तो इसका जाए दोस्तों तो इसका अच्छा आपने सब्सक्राइब करते हैं कि आप लोग करके नहीं नहीं बनाएंगे अगला कोशन करते हैं कितना भी देख ले जब तक उस रोटी को हम नहीं बनाएंगे अगे आपको यानल सब्सक्राइब करते हैं अगे अगे में बात करते हैं किद्नी के वाद में इसके अलावा जो भी हमारे कोशन हैं अगर आपको याद को कितना होगा है तो वहां से आपको अगर नहीं आते तो हम कि सब्सक्राद कुर्ण को सब्सक्राइब यह परहले कि सब्सक्राइब पर से लेके निकालना है जो सबसे हैं जो पर से जो कोश्चन पेपर होए यह थोड़ा सकते हैं और दिया के इक एक कोश्चन आपको अगर आपके पास की सबसे हैं तो आपके पास की सबसे होगा देखे यह कैसे होगा देखे यह जल्दी के इंदर किके नमर एक चलिए हमारा और अगले करते हैं अगले करते हैं और यह आपको करते हैं इनका परसेंटेज इनके साथ में निकालना है जो स्टूडेंट पास आउट हुए उनका परसेंटेज अपीर हुए के साथ में निकालना है ठीक है कि सबसे पहले में यह देखी जैसे के का कैसे निकालेंगे पास पास कितने हुए उनकालना है और डिवाइड वाई में कितना हो जाएगा हमारा इस तरीके से चारों का निकालना है और फिर हमें बताता है कि सबसे कम जितने है वो ठीक है डिवाइड वाई तरीगा मैंने आपको उता दिया है बट थोड़ा सब्सक्राइब अगर ज्यादा टाइम नहीं आपके पास हो गया पता कि इस तरह के पास होगा तो आप उसको स्कुप भी कर सकते हैं अगर क्या हो गया पंदरा जबी सक्था बट मैं आपको यह कोशन के वारा हूं के लिए हो सकता है आपको तीम जी मैं नहीं हो जाए आपकी जी इस को मैं ऐसे अगर तरीका मैंने आपको बता दी जी मैं देख लाएं तो नहीं हो गया किसे लिए और जो जो कोशन को करेगा वो अपने जी चली इस ते ना वहीं जी तो जल्दी से जिन दोस्तों का ढ़िए का रखा हो रहा कर रहा हूं वो सभी वेरी इसमें करना जरूर जरूर मैं करना ताकि हमें पता जल्दी से जल्दी से कितनी काम आपके आ रही है तो आज कर दोस्तों और अगर आप अभी तो मैं उम्मेद कर ताओं सभी को आज का ये चैनल को सबस्क्राइब कर लेजे घंटे और जो मैं आपको बहुत अच्छे दिल्दे कर वाले की से कोशिश के और अगर किसे को सब्सक्राइब कर ये तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए या इतना बड़ी है ज्यान दे रहें आपको फरी में दे रहें तो इतना तो बनता ही है ना फरी में यार कोई पैसे नहीं ले रहें फरी में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और क्या करना है घंटी का बटन जरूर दवाएए ताकि आप मारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके और ला बाई बाई एलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल लिमिजिनेट परो पे दोस्तों हमने एक मेशन चलाया हुआ है कि आपके अंदर डियाई का डर खतम करना है और इसके लिए हमने पहले काफी वीडियो बनाई तो हमें ऐसा लगता कि यार ये कोशन तो आप नहीं कर सकते बड़ी बड़ी टेवल होती है इनकी कैलकुलेशन कैसे करे समझवें नहीं आता और इस डर से हम उन कोशन को छोड़ देते हैं हम कर ही नहीं पाते लेकिन दोस्तों मा आपको पूरी गैरेंटी के साथ कहता हूँ अगर आप हमारे वीडियोज देखते हैं और उनकी निसार काम करते तो बिल्कुल इजली आप डियाई के कोशन कर सकते हैं तो सबसे पहले आप हमारे वो वीडियोज देखिए अगर आपने वो वीडियोज देख ली है तो आज हम कोशन करने वाले हैं दोस्तों इसी कड़ी के अंदर 5 November 2020 shift एक में जो question आये वो मैं आपको करवा के दिखाने वाला हूं कि किस तरह से बिल्कुल easily हम question कर सकते हैं और आज भी दोस्तों ये हमारा question paper आप सभी को पता है अभी recently हुआ है तो इसमें हमारा कितना easy question आया हुआ है और और भी हम question करने वाले हैं डियाई के 2020 में जो आये हैं वो भी मापको दिखा हुआ कि किस तरह से आप बिल्कुल easily कर सकते हैं लेकिन आज हम 5 November 2020 में जो question आये वो हम करके देखने वाले हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना और एक चीज़ और दोस्तों सबसे पहले आप सभी दोस्त अपनी अपनी copy panel लेके बैठ जाएं क्योंकि आज आज आपकी digital कुटाई भी होने वाली है हम आपसे question भी करवा के देखेंगे प्लस में मैं आपको बताऊंगा भी अगर ये question नहीं आया तो आपको solution भी बताऊंगा अच्छे से detail में तो आप copy panel ले लीजिए जल्दी से video रोक लीजिए यहीं पे और जल्दी से copy panel लेके आए और बैठ ही हमारे साथ अगर आपको जियारफ लेना है तो आगी बाद समझे जियारफ लेना तो copy panel लेनी पड़ेगी जी copy panel से जियारफ मिलेगा ठीक है जी चलिए ले आए हैं तो चलिए very good बहुत अच्छे तो चलिए दोस्तों अब हम question करते हैं question number 1 करते हैं और ये 5 number 2020 shift 1 में आया है सबसे पहले दोस्तों di के इंदर हमें एक बात ध्यान में रखनी होती है कि उस question में जो statement दी है जो table दी है उसको समझना हमारे बहुत ज्यादा जरूरी है उसमें क्या दिया है उस सभी आवकड़ों को समझना जरूरी है तो इसको हम देखते हैं कि इसके इंदर इन्होंने क्या दिया हुआ है और इसमें मैं पहले ये जो हमारी screen है screen को थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ ठीक है यहाँ पर यह जो हंड्रेड है ना हंड्रेड पचास यह है कितने बेट है यह बात करते हैं कोन कोनसी बिमारी है और उन बिमारियों से辋 डीम कॉन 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 कितने बैड भरे हुए है तो बिमारी एक कंदर कितने बेटiteit लोग है और हर्ट के कितने 35 है किडनी के कितने 15 है लिवर के कितने हमारे पास 10 मरीज है इतने बैड भरे हुए है अलग अलग होस्पिटल के अंदर ठीक है ये चीज आपको समझ में आगी वैरी गुड शाबास चली इसी के बेश पर हमारा एक कोश्चन है और आप सभी दोस्तों को आंसर देना है कोमेंट वॉक्स के अंदर जल्दी से आप सभी को आंसर बताना है सबसे पहले हम इसको जो कोश्चन है वो पढ़ लेते हैं कोश्चन में क्या कहा गया है चारी तो है यह और चारी ओप्सन हमें दिये आप इसमें अंदाजा भी लगा सकते दोस्तों डियाई के अंदर जितना जल्दी कोश्चन कर सके उतना जल्दी हमें करना चाहिए पूरी कैलकुलेशन जरूरी नहीं है डियाई के अंदर ज़्याद है तरह हम अंदाजे से करते हैं अब देखिए इसके अंदर अगर हम ये बात करें वाइरल डीजीज की और लेवर डीजीजीज की बात करें तो इन दोनों के अंदर यह देखिए यहाँ पे कितने दस हैं पांच हैं पंदरा, सुरी 5 है, फिर 15 है, इसका compare to, इसके comparison में देखिए, तो इसके म्रीज ज्यादा है ना, ये हमें दिख रहा है, ठीक है, अब देखिए, ये तो हमारा option है, ये हमारा option गल्थ हो गया, अब आगे हम बात करते हैं, इसकी और इसकी इन दोनों के हम बात करते हैं, इन दोन वाला ये भी हम reject कर देते हैं अब हमारे पास क्या बचके दो ही उप्शन बचके ना हमारे पास viral disease और heart disease ये दो उप्शन हमारे पास बचके इन में देखते हैं कि किसमें ज्यादा मरीज है अब देखी अब आप चाहे तो इसको count कर सकते जल्दी से इनका total कर सकते हैं देखे य यह आप ध्यार रखना दोस्तों आगे भी हमारे जरूरत पड़ेगी इनकी 90 हो गया और heart disease के कितने हमारे पास heart के देखी हिए यह कितने होगे 30 जमां यह 10 कितने होगे 40 जमां में 10 कितने होगे 50 15 35 कितने होगे 85 85 होगे 35 होगे सबसे ज्यादा मरीज हमारे किसमें है किसमें है हमारे वायरल डीजिज के अंदर है ठीक है आगी बात समझवें देखें कितना इजी है बहुत इजी है न तो इसलिए तो मैं कह रहा हूं दोस्तों कि आपको डियाई से डरने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल इजी है बस थोड़ा सा मेहनत कीजिए आप कोशिस कर के देखिए कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती समझें जी वैरी गुड शाबास और ऐसे ही आपको करने दोस्तों सभी कोशिन आगे मापको और भी कोशिन करवाने वाला हम और इस कांसर आप देख सकते है वायरल डीजिज है इस कांसर बिल्कुल इजी आप इसको कर स समझाता हूँ और आपको फिर इसका अंसर देना है चाहे तो आप वीडियो को रोख सकते हैं और उसका अंसर दे सकते हैं सबसे पहले इस को समझते इस कोशन में क्या दिया हुए वर्ट इस टोटल प्रसेंटेज ऑफ अन यूटिलाइज बैड यानि कि ऐसे कितने प्रतिशत वैड है जिनका अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ जो खाली पड़े हुए है वह में बताना है ठीक है बिल्कुल इजी है ना यह देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे टोटल बैड माइनस में जो भरे हुए बैड है वह माइनस कर देंगे ठीक है फिर हम निकालेंगे देखिए इसका वेकेंट बैड हो गया हमारा जो खाली बैड है बटे में टोटल बैड और मल्टिप्लाइवाई अंड्रड करेंगे और इसका म 35 है 15 है 10 है इन दोनों का प्लस करते हैं कितना आजाए है 50 आजाएगा 50 10 कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा और 60 और 30 कितना हो जाएगा 90 हो जाएगा टोटल यह कितने नब्बे लोग लोगों ने बैड ले रखा है तो सेस कितने रहेगी है हमारे पास 10 बैड खा लिए यहाँ पे ठीक है इसी तरीके से इसी में करेंगे टोटल बैड हमारे पास कितने है पचास है और भरे होगे कितने हैं भरे होगे देख लेते हैं पांच और पांच दस दस और दस कितने होगे बीस और बीस और पंधरा कितने होगे पैंतिस होगे ठीक है पैंतिस बैड पे लोग है और टोटल बैड कितने हैं होस्पिटल बी में कितने 50 है 50 में से 35 कितने रहेगी हमारे पास 15 रहे गए इस तरीके से आपको ये C निकालना है और फिर D निकालना है ठीक है और फिर हम क्या करेंगे ये जो हमारा क्या है लिकालना है ठीक है ये जो चलदल में से जो भरे हुए बैड है जो भरे हुए को बी लिख लेते हैं और फिर क्या जया वेकंट आजाए हमारे पास यानि कि 6 वेड रह जाएगा सेस वैड, वेकेंट वैड, बटेवे टोटल वैड, multiply by 100, ठीक है, बिल्कुल easy है यह, तो आप सभी दोस्त, जल्दी से जल्दी comment box के अंदर अपना-पना answer लिखिए, आप time भी ले सकते हैं, वीडियो को रोग सकते हैं, कोई बात नहीं, और जिसने यह answer नहीं किया, उसको घू question कीजिए, मैं आपको, आप वीडियो लोक लेना वई, अगर चाहे तो, ठीक है, मैं आपको अभी इसका solution दिखा, ताउं किस तरे से आपको यह करना है, इसका answer में आपको दिखा देता है, देखी, इसका answer क्या, answer 3 है, 16.66 इसका answer है, यह कैसे आया है, यह देखे, hospital A में total bed कि कितने हैं? 100 है, और भरे हैं, 90 है, सेस कितने रहाएं? 10, वोह चीज दो है, जो मैं करवाता हुआ, आपको, और B में क covering 50 है, और भरे हैं 35 है, सेस कितने रहा गी हमारे पास 15, इसी तरीके से C में निकालएंगे, D में निकालएंगे, 15 आ गया, 10 आ गया, इन सभी को हम total करेंगे ठीक है, टोटल टोटल वेकेंट बैड कितने हमारे पास, पचास है, और टोटल बैड कितने हमारे पास, टोटल बैड है, हमारे पास 300 है, तो पचास बटे में 300, और मल्टिप्लाइवाई कितना हो जाएगा, 100, ठीक है, मल्टिप्लाइवाई कितना हो जाएगा, 100, परतिशत न जल्दी से जल्दी उसके वीडियो बनाई है वह आप देख लिजिए बिल्कुल easier way में आपको समझ में आ जाएगा ठीक है जी वेरी गुड श्याबास जी इसका अंसर आप देख सकते हैं आंसर थरी है छांसर पॉइंटर सुरी 166 इसका अंसर है ठीक है जी वेरी गुड चलिए अगला हम कोशन करते हैं वही और आंसर कर रहे हो ना साथ की साथ है कुटाई कर दो है अगर आप कुशन नहीं कर रहे हैं तो कूट दो हैं आपको देख लेना फेर देखिए अगला कुशन आपना वट इस दा परसेंटेज और दिशी पेशन पैसंट अध्मितिड इन ऑल दा होस्पिटल लीवर डिजी जो सभी होस्पिटल के अंदर है लीवर डिजी क्या है हमारे य यह क्या हो गया लीवर डीजिस के होगे अब आगे हमें क्या करना है फ्रॉम दा टोटल पेसेंट एडमिटिल परसेंटेज निकालना है लीवर डीजिस का और टोटल जो पेसेंट है उनके कंपेर में हमें क्या निकालना है परसेंटेज निकालना है कि लीवर के मरीज वो कितन लेंगे इन सभी का टोटल करेंगे और फिर जो लीवर वाले हैं ठीक है लीवर वाले डिवाइड वाइड टोटल और मल्टिप्लाइवाइड कितना आ 100 होगा तो इस तरह से हम इसको करेंगे ठीक है फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है जल्दी से कीजी है जल्दी से किसी क्या कर रहे है आप बैठे यार इतना easy question है और बिल्कुल असारी से मैं आपको समझा रहा हूँ सारी चीजे मैं बता रहा हूँ फिर भी नहीं कर पा र नहीं है अठी बात नहीं है कुटाई हो जाई है आपकी समझ गए तो जल्दी से कमेंट वोक्स के अंदर अपना answer लेखे मैं देख रहा हूँ आप सभी दोस्तों के कमेंट वोक्स का जवाब दूंगा मैं और देख रहा हूँ कि किन दोस्तों को आया है हमारी वीडियो कि कितना इंप्रूमेंट हुआ है आप दोस्तों के अंदर अभी हमारे सर के उपर बैठा हुए एक्जाम आई वास समझ में अगर अभी आप सुस्ति करेंगे ना तो कैसे बात बनेंगे हमें जयारफ लेना भाई साब ओ मेरी बेहन जयारफ लेना है प्लीज प्लीज मेहनत क करो अभी आप करके देखिए जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना भाई साब जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक जयारफ तो क्या कुछ भी नहीं हो सकता आपका प्रैक्टिस करना हमारे बहुत ज्याला जरूरी है ठीक है जी वेरी गुड कर रहे हैं ना प्रैक्टिस वाओ क्या भात है अब तो बहुत अच्छे दोस्ता मेरे स्यावास चलिए चलिए करते रहना इसका अंसर और कमेंट वॉक्स के अंदर लिखना आई बात समझेंगे क्वेंट वॉक्स के अंदर और अब मैं आपको इसका सोलीशन दिखा देता हूं आप अंसर लिए लिवर के कितने हैं हमारे पास 35 है और टोटल पेशंट कितने हमारे सभी होस्पितल में सभी मरीज कितने हैं टोटल कितने हमारे पास 90-35-85-40 इन सभी को एड़ कीजिए किदना आगया हमारा 200 आ ठीक है तो 35 बटे में 200 x 100 कितना अंसर आजाएगा 14 परसेंट हमारा आज जाएगा आई वाद समझें तो देखें कितना इजी या अच्छा अपने 14 या अंसर दिया था यहीं निकाला था आपने आरे वाई यार वेरे गुड आप तो बड़े जीनिए वाव श्यावास श्यावास बहुत अच्छे आपका ज्यारफ जरूर होगा देख लेना ठीक है क्या मेरे मुँ में घी सकर वाव वेरी गुड चलिए अगला कोशन करते हैं क्या दिया हुआ है देखिए वाट इस दा रेशो पेशेंट एडमेटीड फॉर वाइरल डीजी टू किडिनी डीजीज यानि कि वाइरल डीजीज के मरीज जो है उनका रेशो निकालना है किडिन कितने हमने कितने किये थे 90 किये थे अगर आपको याद हो तो इन सभी का टोटल कितना है 90 है आगे हम बात करते हैं किडिनी के बात करते हैं तो किडिनी के हमारे पास मरीज कितने है किडिनी के देखे 15 जवा में 15 कितना हो गया 30 और 10 कितना हो गया हमारे पास 40 हो गया यह कितन हो गया against The इस का र संब्सकी कि नो रैस ओ निकालना ना jest तो नवेश कर दीजिये जिरोज और कि नो र सो Chief 4 व्ह सा और रहो ऑप्स्न नंबर फोर के लिए तो के लिए रहा ओफ्सट नंबर एक देढ़ नो रसो सबसें पता है नहीं चलाया ओर कब कर दिया आरे यही तो खास बात है आप एक अब कर चुठके 51 आंसर आपका हो जाता है अब प्रेक्टिस किजी प्रैक्टिस करके देखे बहुत मज़ायेगा आपको आप हमारी वीडियूस देखे उसमें बहुत मज़ायेगा किस तरह से आपको कुश्चन करना और अगर आपका कोई स्पेशल कुश्चन है ना आपको समझ में नहीं आ रहा है वो हमें बताईए ना हमें बताईए हम आपको solution देंगे करके दिखाएंगे आपको किस तरह से question होगा ठीक है जी और एक और चीज हम आपको बता रहा हूं क्या आपने हमारी अभी तक डाउनलोड नहीं किये अरे आप हमारी डाउनलोड कीजी निमीजनेट डाउनलोड कीजी उसके अंदर आपको सभी shift के question paper मिलेंगे 2012 से लेके 2020 तक के हाँ 2020 के अभी जो question paper हुए वो भी आपको मिलेंगे वाई साव जल्दी से आप डाउनलोड कीजी पेपर first और पेपर second दोनों मिलेंगे पलस में आपको सभी shift के question paper topic wise अलगल मिलेंग इसके साथ साथ आपको सभी 10 unit के study notes भी मिलने वाले हैं तो जल्दी कीजी ना यार डाउनलोड कीजी अभी से निमीजनेट है ठीक है जी चलिए very good शाबास और अगला question करते हैं और अगले question में मैं ध्यान रखूंगा ध्यान रखूंगा चिटकियों में आपको बताऊंगा स्याना हो गया है अपकी बार ठीक है यह तो वही question है question number four का solution है question number five करते हैं और यह आपको करना है ठीक है आपको करना है comment box के अंदर जवाग दीजी आपकी जवाव का इंतजार है हमें बेस सबरी से इंतजार कर रहे हैं आपके answer का ठीक है जी सबसे पहले हम इस question को समझने की कोसिस करते है question में इनने क्या दिया answer नहीं दिखाऊंगा answer नहीं बताऊंगा आपकी बार श्याना हो गया मैं what is the race of total patient admitted to hospital A to hospital B यानि कि hospital A में कितने मरीज है उसका रेसो निकालना है हमें hospital B में जो मरीज है इन दोनों का हमें रेसो निकालना है कितना इजी यार देखिए इस इस निकालना है इस टोटल कितने है टोटल एक जितने भी टोटल है वह डिवाइड वाइड वाइड टोटल ऑफ बी यह हो जाएगा हमारा ठीक है और देखिए तीस यह देखिए इसको एड कैसे करेंगे एड करने का इजी है तीस जमामे पंदरा क्या हो गया हमारे पास मैं तो पूरह कर वारा हूं आपको बच गया बच गया मैं नहीं करवाने वाला जी आप कीजी इस कोश्चन को मैं देखना चाहा हूं या आप भी कुछ हाथ पैर हिला रहे या नहीं हिला रहे जल्दी से इस कोश्चन को कीजिए और कमेंट वॉक्स के अंदर अपना जाएगा तो जल्दी से इस question का answer बताइए आप सभी का wait कर रहा हूं very easy बहुत ही असान ये question है ठीक है तो जल्दी से question का answer दीजिए दोस्तों मैं आप सभी के answer का wait कर रहा हूं ठीक है तो मैं उमीद करता हूं आप सभी को आज का ये question अच्छा लगा होगा और मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से करवाने की कोशिश के और और भी 2020 से shift के और भी मैं question लेके आने वाला हूँ आप सभी के लिए तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ आप सभी को हमारी वीडियो अच्छे लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, comment कीजिए, share कीजिए और आपको जो भी question करवाने वो comment box के अंदर बताइए हाँ और एक चीज और, एक चीज और सबसे important अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल लिमीजनेट प्रो को सबस्क्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले हमारे चैनल को सबस्क्राइब किजिए, यार इतना बड़िया बड़िया ज्यान दे रहें आपको फरी में दे रहें, तो इतना तो बनता ही है ना फरी में यार कोई पैसे नहीं ले रहें फरी में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और क्या करना है घंटी का बटन जरूर दवाईए ताकि आप मारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके और लाश्ट में जाते जाते एक और इंपोर्टेंट बात अगर आपने अभी तक हमारी एप डाउनलोड नहीं की है तो जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए अभी के अभी लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो आज के लिए वसी तरह ही दोस्तों थैंक्यू वेरी मुच बाइबा